हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से हमारे इस चैनल पर आपका सभी का स्वागत है और हम इस वीडियो में जानेंगे personalpronouns के बारे में। englishgrammar का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है personalpronouns, ठीक है। सबसे पहले हम यहाँ पर इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं और ये डेफिनेशन यानी परिभाषा हमने हिंदी में ही यहाँ पर लिख रखी है। तो डेफिनेशन देख लीजिए, इसको समझ भी लीजिए। जो सर्वनाम यानी pronouns, क्योंकि pronouns को हम हिंदी में सर्वनाम कहते हैं, जो सर्वनाम किसी व्यक्ति या वस्तु के बदले में आते हैं या बोले जाते हैं उनको हम personalpronouns कहते हैं, ठीक है। व्यक्ति का मतलब कोई पर्सन यानी इंसान और वस्तु का मतलब कोई चीज़, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे हम देखें, कुछ एग्जाम्पल्स मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, जैसे I am singing a song, ठीक है। तो इस इस सेंटेंस में जो हमारा पर्सनल प्रोनाउन है वो आई है, ठीक है। अगला सेंटेंस है he is running on the road. इस सेंटेंस में जो हमारा ये पर्सनल प्रोनाउन है वो ही है। नेक्स्ट है we are taking a bath, ठीक है। तो इस सेंटेंस में वी एक पर्सनल प्रोनाउन है। अगला सेंटेंस they are playing, यहाँ पर जो पर्सनल प्रोनाउन है वो दे है, ठीक है। नेक्स्ट है you are reading a story, ये हो गया। इसमें जो पर्सनल प्रोनाउन है वो यू है, ठीक है। ऐसे ही I T it is my book, इस सेंटेंस में जो है वो इट है। तो ये जिन हमने जिन वर्ड्स को हमने यहाँ पर अंडरलाइन किया है, आई, ही, वी, दे, यू और इट, ठीक है, ये इसमें क्या है, personalpronouns है, ठीक है। अब बात करते हैं पर्सनल प्रोनाउन कितने तरह का होता है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिखता हूँ personalpronouns के तीन पर्सन्स होते हैं। ओके, ये हो गया। अब वो तीन पर्सन्स कौन कौन से होते हैं? पहला होता है फर्स्ट पर्सन। फर्स्ट पर्सन में कौन कौन से प्रोनाउन होते हैं? देखिए, जैसे फर्स्ट पर्सन के जो प्रोनाउन हैं वो कौन कौन से हैं? देखो, एक तो हो गया आई, आई फर्स्ट पर्सन का प्रोनाउन है, ठीक है। एक होता है माई और मी, और एक होता है माइन, और वी भी होता है, अवर होता है, और अस होता है, अवर्स भी होता है, ठीक है। ये सारे के सारे जो प्रोनाउन हैं जो मैंने अभी लिखे हैं, I, my, me, mine, we, our, us, ours, ठीक है, ये सारे के सारे pronouns फर्स्ट पर्सन के अंतर्गत आते हैं, ठीक है। दूसरा होता है सेकंड पर्सन। सेकंड पर्सन के जो प्रोनाउन होते हैं वो कैसे होते हैं? देखिए, जैसे एक तो होता है इसमें यू, ठीक है, एक होता है यू और एक होता है इसमें योर्स। ये दोनों जो प्रोनाउन हैं यू और योर्स, ये दोनों सेकंड पर्सन के प्रोनाउन होते हैं, ठीक है। इसी तरीके से नंबर थ्री में जो इसका मतलब पर्सन है, फर्स्ट पर्सन, सेकंड पर्सन और तीसरा होता है थर्ड पर्सन। तो थर्ड पर्सन में कौन कौन से प्रोनाउन होते हैं? जैसे ही, हिज और हिम, ये हो गया। ऐसे ही शी, हर, हर्स और होता है दे, देयर और देयर्स, ठीक है, और इट भी होता है और इट्स भी होता है। ये सारे के सारे जो प्रोनाउन हैं यहाँ पर जो मैंने लिखे हैं, ये आप देख लीजिए, ये होते हैं थर्ड पर्सन के प्रोनाउन। फर्स्ट पर्सन के, सेकंड पर्सन के, थर्ड पर्सन के, तीनों आपके सामने आ गए हैं। और अच्छे से हम इनको समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए एक अगर हम टेबल के रूप में देखें तो बहुत ही आसान तरीका है इनको यूज़ करने का। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ पर्सन्स, और यहाँ पर मैंने लिखा सब्जेक्ट, और यहाँ पर लिखा है ऑब्जेक्ट, और यहाँ पर लिखा मैंने possessive case, possessive case. Person में फर्स्ट पर्सन सबसे पहले, फर्स्ट पर्सन, ठीक है। आई अगर सब्जेक्ट में है तो इसका ऑब्जेक्ट क्या रहेगा, ठीक है, इसका ऑब्जेक्ट रहेगा मी, और पजेसिव केस में हो जाता है माई और माइन, ठीक है, ये हो गया। फर्स्ट पर्सन में अगर सब्जेक्ट we है, वी, तो इसका जो ऑब्जेक्ट है वो क्या रहेगा, ऑब्जेक्ट रहेगा इसका अस, और पजेसिव केस में अवर और अवर्स, ठीक है। ये हो गया हमारा फर्स्ट पर्सन का। अब ऐसे ही सेकंड पर्सन में, सेकंड पर्सन में चलता है यू, ठीक है। यू अगर सब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट में भी यू ही रहेगा, और पजेसिव केस में योर और योर्स हो रहेगा, ठीक है, ये हो गया। अब बात करते हैं थर्ड पर्सन के बारे में। थर्ड पर्सन, थर्ड पर्सन में अगर सब्जेक्ट में ही है तो ऑब्जेक्ट में क्या रहेगा, ही के साथ ऑब्जेक्ट में रहेगा हिम, ठीक है, और पजेसिव केस में हिज रहता है, ठीक है, हिज। ऐसे ही अगर सब्जेक्ट में शी है तो ऑब्जेक्ट में जो रहेगा शी के लिए वो रहेगा हर, ठीक है, शी के लिए जो ऑब्जेक्ट रहेगा वो हर रहेगा, और पजेसिव केस में हर और हर्स रहेगा, ठीक है। ऐसे ही अगर सब्जेक्ट में दे है, थर्ड पर्सन का प्रोनाउन है दे, तो ऑब्जेक्ट में दे का हो जाता है दैम, और पजेसिव केस में देयर, देयर या फिर देयर्स, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर जगह नहीं है, मैं यहीं पर लिख देता हूँ इसमें, ये I T it है, I T it. अगर सब्जेक्ट में इट है तो ऑब्जेक्ट में इसका क्या रहेगा, ऑब्जेक्ट में भी इट ही रहेगा, ठीक है, I T it ही रहेगा, और पजेसिव केस में इसका हो जाता है इट्स, I T और एस, इट्स। तो फ्रेंड्स, इस टेबल के ज़रिए आप समझ सकते हैं कि फ़र्स्ट पर्सन के, सेकंड पर्सन के, थर्ड पर्सन के सब्जेक्ट में किस तरह से काम करते हैं, ऑब्जेक्ट में किस तरह से काम करते हैं और पॉजेसिव केस में किस तरह से काम करते हैं। बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है ये personalpronouns के बारे में, यानी ग्रामर का एक बहुत ही अच्छा ये टॉपिक है और इसके बारे में हम सभी को पता होना चाहिए, क्योंकि सेंटेंसेस जब बनते हैं तो pronouns की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहती है और अगर ये चीज़ें आपने क्लियर कर रखी हैं तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और सेंटेंसेस आप आराम से बना सकते हैं इंग्लिश में। हिंदी के जो सेंटेंसेस होते हैं वो इंग्लिश में आराम से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.